Welcome in Vimarsh learning. आज हम लोग मूल विधि सीरीज में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक देखने जा रहे हैं और वो है IT Act के बारे में, सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम। IT Act एक छोटा सा टॉपिक है अपने लोगों का। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 में ये बनाया गया, 2000 में ये बनाया गया। IT Act आज के टाइम पे बहुत इम्प्लीमेंट होता भी है क्योंकि हर चीज़ सोशल मीडिया इतना एक्टिव हो चुका है, इतने सभी लोग सोशल मीडिया पे हो और साइबर क्राइम्स इतने होने लगे हैं। जो साइबर क्राइम वो क्राइम जो डिजिटल स्पेस से जुड़े हुए हैं, कंप्यूटर से जुड़े हुए हैं, तो इसलिए ये IT Act काम का हो जाता है। हमें कुछ चीज़ें जो इसकी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं IT Act के बारे में, वो चीज़ें समझनी है और उनको देखना है कि क्या क्या होता है उसमें। ठीक है, पहले तो सबसे पहले क्या करते हैं, देखो इस IT Act के बारे में है कि ये क्या कर रहा है, आ, इसका ये पर्पस दिया हुआ है IT Act का इसमें फर्स्ट स्लाइड में कि देखो उद्देश्य है साइबर अपराध, डेटा सुरक्षा, ठीक है, इन सबको कंट्रोल करना, साइबर क्राइम को कंट्रोल करना, प्राइवेसी जो हम लोगों की है उसको संरक्षित करना, ये इस कानून का उद्देश्य है। दूसरा इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स, देखो e commerce या ई डेटा जो है उनको सिक्योर करना, सुरक्षित करना, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा सरकार डिजिटल इंडिया पर फोकस करती है, उसका मेन ऑब्जेक्टिव डिजिटल इंडिया है और टाइम के हिसाब से समय भी डिजिटल टाइम चल रहा है, तो इन इस कॉमर्स को, इस डेटा को सुरक्षित करने के लिए जो विशेष कानून की जरूरत पड़ी थी, इसलिए ये कानून बनाया गया 2000 में। ईयर बहुत पूछा जाता है भारत में IT Act बनाया कब कब गया। और मिनिस्ट्री तो पता ही होगी, आपको नाम से ही पता चल जाएगी, मिनिस्ट्री ऑफ जो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड आईटी है वो नोडल एजेंसी है, वो मुख्य एजेंसी है। अच्छा, इसी एक्ट से डिजिटल ट्रांजैक्शंस वगैरह जितने भी होते हैं वो सब सुरक्षित किए जाते हैं, सिक्योर किए जाते हैं। ठीक है, इसमें कुछ बड़ी काम की चीजें हैं और वो पहली चीज ये है कि साइबर क्राइम होता क्या है। तो क्राइम की देखो परिभाषा, अपराध तो वही है, कोई भी अनवांटेड एक्टिविटी, ठीक है, जो भी आ, सरकार द्वारा या संसद के द्वारा अवैध घोषित की गई है। अब यहाँ पर साइबर की बात आ रही है तो डिजिटल स्पेस में या डिजिटल उपकरणों का इस्तेमाल करके, ठीक है, कोई भी ऐसा अपराध किया जाए digital device, digital device, computer, mobile, इन सब का इस्तेमाल करके कोई भी जो अपराध किए जा रहे हैं वो अपराध क्या हो जाएंगे, सभी साइबर क्राइम कहे जाते हैं। ये साइबर क्राइम बहुत तरीके के होते हैं, हालांकि IT Act में इन क्राइम्स के बारे में नहीं बताया गया है कि कौन सा क्राइम है। कोई भी ऐसा एक्ट जो गलत नजरिए से किया गया है जिससे लोगों को नुकसान होता है, हानि होती है, वो क्राइम होगा, अपराध होगा, लेकिन उसका क्लासिफिकेशन नहीं किया गया है। लेकिन इसमें यहाँ पर देखो मैंने कुछ एक्ट के नाम डाले हैं, साइबर क्राइम, ये कंप्यूटर के बारे में जनरली ये ऐसे टर्म हैं जो सबको पता होते हैं, सुने सुनाए होते हैं। जैसे हैक कर लेना, हैकिंग, हैकिंग का मतलब ये सब साइबर क्राइम है, लिस्ट है इन साइबर, ऐसे ये तो ऐसा नहीं कि ये इतनी ही लिस्ट है, बहुत लंबी लिस्ट होती है अलग अलग अपराधों की। हैकिंग, अनऑथराइज एक्सेस ले लेना, मतलब किसी की दूसरी की डिवाइस का एक्सेस ले लेना जो आपका अधिकार नहीं है। सलामी अटैक, सलामी अटैक, ये तो ये छोटे-छोटे ये हैं साइबर क्राइम जो पूछे भी जाते हैं कंप्यूटर में, इवन जनरल स्टडीज में अब तो पूछते जाते हैं। सलामी अटैक क्या है, किसी के अकाउंट से थोड़ा-थोड़ा पैसा निकालते रहना, मतलब ज़्यादा पैसा नहीं निकाला जाएगा, ज़्यादा निकाले निक, निकालेंगे तो पता चल जाएगा एक साथ में। सलामी अटैक क्या होता है कि कई खातों से दो रुपये, पाँच रुपये, दस रुपये ऐसे ऐसे धीरे धीरे निकालते जाना और एक लंबे समय में बहुत पैसा इकट्ठा कर ले, कर लेते हैं ये अपराधी जो क्रिमिनल्स होते हैं। सलामी अटैक होता। मालवेयर पता ही है, मतलब ऐसे सॉफ्टवेयर भेज देना जो सही है नहीं, पायरेटेड सॉफ्टवेयर है, पायरेसी भी हो गया, सही सॉफ्टवेयर ना देना, ठीक है। फोर्जरी हो जाती है उसमें दूसरे के सिग्नेचर बना के प्रूफ बना वो करके, ठीक है। ऑफेंसिव कंटेंट, कुछ भी उल्टा सीधा लिखना उस पर, पोर्नोग्राफी, ठीक है, अश्लीलता फैलाना, साइबर सेक्स, ये सब पोर्नोग्राफी में आ जाता है, उस ऊपर चल, चलता है। फ्रॉड, फिशिंग, फिशिंग देखो आजकल तो बहुत होता है कि मतलब ऐसे ईमेल आने लगेंगे कि आपको जॉब दी जा रही है इस कंपनी से आ रहे हैं, जबकि वो कंपनी नहीं है, उस कंपनी का पता भी नहीं है। ऐसे बहुत से मैसेजेस या मेल आते हैं कि हम इस कंपनी से बोल रहे हैं, मतलब किसी दूसरे की आइडेंटिटी लेके, दूसरे कंपनी कंपनी की आइडेंटिटी लेके लोगों को कन्विंस करते हैं और उससे क्या है उसका डेटा निकलवा लेते हैं, सेंसिटिव डेटा। कभी कभी बैंक ओटीपी लिया तो बैंक अकाउंट डिटेल ले लिया। तो फिशिंग क्या का मतलब क्या है, बहुत शिकार होते हैं फिशिंग का, क्योंकि हमें लगता है कोई जेन्युइन कंपनी उधर से हमें मैसेज या मेल कर रही है कोई व्यक्ति, लेकिन दूसरा होता है स्पूफ, स्पूफिंग, मतलब कोई इंसान ही दूसरा बन के बात कर रहा है, हम जिसको जानते हैं उसका नाम लेकर वो उसकी आईडी, उसकी आईडी से बात कर रहा है, स्पूफिंग है। स्पैम, जो हम चाहते नहीं वैसे मैसेज करता है। तो ऐसे देखो कितनी लंबी cyber terrorism, cyber trafficking, warfare, cyber stalking, नजर रखना किसी, जैसे स्टाकिंग होती ना कि आ, किसी के किसी के खाते अकाउंट पर या किसी के सोशल मीडिया प्रोफाइल पर नजर रखना, क्या कब क्या कर रहा है, उससे उस पर उसको ब्लैकमेल करना, है ना? तो ऐसे बहुत सारे साइबर क्राइम्स हैं। ये तो बस मैंने बता दी जिसमें दो चार इंटरेस्टिंग है जो पूछ लिए जाते हैं क्या होते हैं इस वजह से। आ, ये जो अपना IT Act है 2000 का, सन 2000 का सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम, इसमें एक धारा तीन है, सेक्शन थ्री, ये काम की धारा है क्योंकि ये क्या करता है, डिजिटल सिग्नेचर को मान्यता देती है, ठीक है, electronic records and digital signature. Digital signature बड़ी काम की चीज है, बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे हम लोग ऐसे सिग्नेचर कर रहे हैं, किसी अपने डॉक्यूमेंट्स पर सिग्नेचर करते हैं ऑथेंटिकेट करने के लिए कि भाई हम ही हैं ये इंसान, ऐसे ही अच्छा ये वाले सिग्नेचर तो कॉपी भी किए जा सकते हैं, कोई दूसरा दूसरे के सिग्नेचर बना सकता है, लेकिन डिजिटल सिग्नेचर क्रिप्टोग्राफी का इस्तेमाल करते हैं, टेक, टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं, सिक्योर होते हैं पूरा, और आप प्रॉपर वैसे ही अपने जो जो डॉक्यूमेंट्स है उनको साइन कर सकते हो और जिसको भेजोगे आप उसको मान्यता होगी और उसमें छेड़छाड़ नहीं की जा सकती। तो डिजिटल सिग्नेचर्स को मान्यता देता है सेक्शन थ्री, काम का है इसलिए पूछ लिया जाता है। देखो इस धारा अपने IT Act में कुछ अपराध बताए गए हैं और मोस्टली ये अपराध ही पूछे जाते हैं जब पूछा जाए तो आई एक्ट के बारे में।
और ये ये अपराध, और देखो कुछ अपराधों के बारे में, उनकी सजा के बारे में। सेक्शन छाछठ, सेक्शन डबल सिक्स, ये हैकिंग को अपराध बता, बनाता है कि अगर हमने किसी जबरदस्ती अनइंटेंशनल मतलब उसकी सहमति के बिना हमने किसी के डिजिटल प्रोफाइल को एक्सेस किया है, हमने उस पर उसको ले लिया है ना, अनऑथराइज्ड एक्सेस है, वही तो हैकिंग कहलाता है, तो ये अपराध है और ये इसमें तीन साल तक की सजा और फाइन, ठीक है, पाँच लाख तक का फाइन है, तीन साल की सजा और पाँच लाख का फाइन लग जाएगा या दोनों भी लग सकता है, बोथ, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। सेक्शन बी और सी डी, देखो ए नहीं पढ़ रहे हैं, ए अभी बिल्कुल अलग से पढ़ना पड़ता है क्योंकि सबसे ज्यादा ए ही पूछा जाता है, ठीक है। अगर हमने किसी के बारे, किसी आइडेंटिटी के बारे में फ्रॉड और डिसऑनेस्टली यूजिंग और ट्रांसमिटिंग इंफॉर्मेशन और आइडेंटिटी थेफ्ट इज पनिशेबल, अगर हमने किसी का आइडेंटिटी चुराई है ना, जैसे जो अभी मैं बता रहा था, दूसरा बनकर इम्पर्सनेट कर देते हैं कि कोई वो व्यक्ति नहीं है, वो कंपनी नहीं है, उसकी मेल से आप भेज रहे हैं, लोग भेज रहे हैं जो क्रिमिनल, साइबर क्रिमिनल, तो ये तीन साल, ये भी तीन साल था, यहाँ पर तीन साल तक की सजा और एक लाख रुपए तक का जुर्माना या बोथ बी सी डी में। छाछठ ई, ई देखो क्या कह रहा है, ये प्राइवेसी, गोपनीयता की बात कर रहा है, privacy transmitting image of private area in punishable with three year. फिर से अगर आप किसी प्राइवेसी का उल्लंघन करोगे, अगर किसी की प्राइवेट फोटो है, ठीक है, वो नहीं, आप उसको पब्लिक नहीं कर सकते, आप किसी दूसरे प्लेटफॉर्म पर इस्तेमाल नहीं कर सकते। जो साइबर क्रिमिनल्स करते हैं ना, इसीलिए कहते हैं भाई आप सिक्योर रहो अपने सोशल मीडिया प्रोफाइल पे, फेस डाली फ़ोटो फेसबुक पे और कहाँ कहाँ चल रही है वो फोटो किसी को नहीं पता। तो अगर ऐसे किसी की प्राइवेसी का उल्लंघन किया जा रहा है तब भी क्या है, तीन साल तक की सजा, दो लाख तक का फाइन। प्राइवेसी तो अब हम लोगों का मौलिक अधिकार बन चुका है ना, कॉन्स्टिट्यूशन में पढ़ते हैं आर्टिकल 21 के अंदर, 21 राइट टू लाइफ में, जीने के अधिकार के अंदर गोपनीयता का अधिकार जो के एस पुट्टू पुट्टस्वामी केस में हमें मिला था, और केस भी बहुत पूछा था के एस पुट्टस्वामी केस, जिसमें गोपनीयता को सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला, ये हमारा फंडामेंटल राइट है 21 के अंदर। तो ये देखो 66 ई है, इंपॉर्टेंट हो गया, 66 एफ, छाछठ एफ, ये साइबर टेररिज्म को, आतंकवाद, ये देश से जुड़ा हुआ है। देखो अगर देश की एकता, अखंडता, संप्रभुता से जुड़ा हुआ कोई अपराध डिजिटली कर रहा है तो वो छाछठ एफ से, और इसमें सजा भी देखो बहुत है, लाइफ इंप्रिजनमेंट, उम्र कैद तक की सजा। लाइफ इंप्रिजनमेंट मतलब उम्र कैद। अगर कोई साइबर आतंकवाद कर रहा है, आतंकवाद तो पता ही है, और ये साइबर है, डिजिटल आतंकवाद फैला रहा है, देश की एकता अखंडता को रिस्क है उससे, अपराध से, तो उम्र कैद तक की सजा 66 एफ में।
67, 66 सेवन बोलता है कि अगर कोई इंफॉर्मेशन ऐसी सूचना पब्लिश कर रहा है या जो अश्लील है, ऑब्सीन है, ऑब्सीन का मतलब कोई अश्लील इंफॉर्मेशन पब्लिश कर रहा है डिजिटल प्लेटफॉर्म पर, तो उसको पांच साल तक की सजा और दस लाख तक का जुर्माना। अश्लील इंफॉर्मेशन, और ऐसे ये तो इंफॉर्मेशन है लिखने वाली, अगर किसी ने फोटो पब्लिश कर दी तो और ज्यादा है, वो 67 ए से आता है। ये देखो ये अपराध हो गए। अच्छा ये तो ये वही लिस्ट आ गई जो हमने पढ़ चुके, सब पढ़ चुके हैं। छाछठ छाछठ B C D E F, sixty seven भी यही बता रहा था जो किसी ने अश्लील इंफॉर्मेशन भेजी है। लेकिन अगर देखो ये देखो ये अच्छा है, किसी ने अश्लील एक्ट की फोटो भेजी, ये तो खाली इंफॉर्मेशन है, यहाँ पर फोटो है, इमेज भेजी है, तो उसको सेवन, खाली इंफॉर्मेशन है तो पांच साल की सजा, और अगर फोटो है तो सात साल तक की सजा, फाइव ईयर सेवन, मतलब थोड़ा ज्यादा सिवियर माना जाएगा ना, ज्यादा बड़ा अपराध माना जाएगा। तो ये कुछ अपराध है जो पूछ लिए जाते हैं मूल विधि में, ठीक है। यही सभी अब बस ही है। और जो सबसे काम की चीज है वो ये है, और ये तो इतनी बार रिपीट की गई की गई होगी। जनरल, अब तो समझ लो ये जी जनरल जीएस का पार्ट है, मूल विधि का भी पार्ट नहीं है। 66 ए, छाछठ ए, जो सबसे पहले होना चाहिए था, जो हम हमने नहीं पढ़ा। छाछठ ए क्या है? IT Act की सबसे इंपॉर्टेंट धारा सेक्शन था पहले, अब नहीं है ये, अब उसमें है ही नहीं, ठीक है, उसको हटा दिया गया। क्या एक केस आया, देखो ये केस बहुत काम का है, श्रेया सिंघल बनाम यूनियन ऑफ इंडिया। केस को तो याद ही रख लेना, वैसे भी हम लोग जब मौलिक अधिकार पढ़ते हैं तब उसमें पढ़ते हैं श्रेया सिंघल का केस। ये पता है हम लोगों को, देखो बोलने का अधिकार है उन्नीस वन ए से, फंडामेंटल राइट है हम लोगों का संविधान में बोलने का अधिकार, और उस बोलने के अधिकार पे कुछ रोक भी लगी है। उन्नीस वन ए से हमें बोलने का अधिकार है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, और उन्नीस ब्रैकेट में दो ऐसे उन्नीस क्लॉज टू से उस पर क्या किया जा सकता है, प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं, रिस्ट्रिक्शंस, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन बोलते हैं, उचित प्रतिबंध। ऐसा तो नहीं कुछ भी बोलने लगो, तो उसमें रोक लगाई गई है कि आप मानहानि नहीं कर सकते, ऐसा नहीं बोल सकते कानून व्यवस्था भंग हो जाए, न्यायालय की अवमानना नहीं कर सकते ना, ऐसे बहुत सारी रोक लगाई गई है। अब अपने आप आप सोचो कि सोशल मीडिया जो आया तो उस पर हम जो लिख रहे हैं वो भी तो हमारा बोलने का अधिकार है, अभिव्यक्ति का अधिकार है उन्नीस वन ए से। तो वो जो सोशल मीडिया पे हम लिखते हैं वो सब भी हमारा अधिकार है। कोई वीडियो पोस्ट कर रहा है, गाना पोस्ट कर रहा है, ये सब कमेंट कर रहा है, ये हमारा उन्नीस वन ए से बोलने का अधिकार है। जो अपराध अभी देखे उनको छोड़ दो आप। अब ये सोचो कि ये हमारा अधिकार भी तो है, हम इन चीजों का इस्तेमाल करें। अच्छा, अब क्या होने लगा, जो छाछठ ए है ये धारा, इसमें कुछ ऐसी बातें लिखी थी जिनसे सरकारों ने लोगों को उठा उठा के जेलों में डालना शुरू किया, और छोटी छोटी बात पर किसी ने कोई कमेंट किया सोशल मीडिया पे उठा के जेल में डाल दिया, सरकार को अच्छा नहीं लग रहा।
क्यों? क्योंकि इसमें देखो, इस छाछठे में लिखा हुआ क्या था कि अगर कोई ऐसी इंफॉर्मेशन सोशल मीडिया या इलेक्ट्रॉनिकली सेंड कर रहा है कंप्यूटर माध्यम के द्वारा जो ऑफेंसिव है, ऑफेंसिव मतलब सरकार को आक्रामक लगती है, धमकी देने वाली है, ठीक है, इनकन्वीनियंस, झुंझलाहट वाली है, असुविधा हो रही है, खतरा हो रहा है, ऐसी वाली चीज, अपमान हो रहा है, तो उसको वो एक अपराध है। अच्छा, ऐसे क्या हुआ, सरकारों ने, किसी ने भी किसी सरकार को क्रिटिसाइज किया कि भाई ये सरकार अच्छा काम नहीं कर रही, उठा के जेल में डाल दिया। छाछठ का बहुत गलत इस्तेमाल होने लगा, ठीक है। और एक बड़ी इंपॉर्टेंट घटना है 2015 की, इसी साल की, जो <clears throat> बाल ठाकरे शिवसेना के फाउंडर थे, उनकी डेथ हुई। तो कुछ लड़कियों ने फेसबुक पे कमेंट कर दिया कि डेथ हुई है तो ठीक है, बड़े नेता थे, डेथ हुई है, लेकिन पूरे मुंबई सिटी को बंद करने की क्या जरूरत थी, सब पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद कर दिया, सब कुछ बंद कर दिया, उन्होंने लिख दिया। अब किसी और दूसरी लड़की ने उसको लाइक कर दिया, दोनों को पुलिस ने उठा लिया, जेल में डाल दिया। तब ये जनहित याचिका गई, गई है श्रेया सिंघल यूनियन ऑफ इंडिया में कि भाई ऐसा कैसे हो सकता है कि किसी को अगर सिर्फ झुंझलाहट हुई, असुविधा हुई, तो सरकार को तो हर बात से झुंझलाहट होगी। अगर आपने कोई भी सरकार के खिलाफ कोई भी बात लिखी, सही बात भी लिखी कि हाँ ये ये काम नहीं कर रहे हैं, तो झुंझलाहट हो जाएगी सोशल मीडिया पे। तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, ये इसलिए बहुत बड़ा केस माना जाता है, श्रेया सिंघल बनाम यूनियन ऑफ इंडिया में छाछठ IT Act की धारा छाछठ ए को निरस्त कर दिया, वॉइड कर दिया कि ये हमारे बोलने के अधिकार पर प्रतिबंध लगाती है। और इसमें जो ये बातें बोली गई ना, झुंझलाहट, असुविधा, ये क्लियर नहीं है, अस्पष्ट है, मतलब बिल्कुल क्लियर नहीं, इनका गलत इस्तेमाल किया जा सकता है और सरकारें कर रही हैं, इसलिए छाछठ ए को निरस्त कर दिया गया। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है, ये केस बहुत काम का है श्रेया सिंघल। इसके बाद देखो एक सेक्शन है 69 ए, ये सिर्फ इसलिए पूछ लिया था क्योंकि इसका, इसका भी रिसेंटली भारत सरकार ने इस्तेमाल किया। मोबाइल, कई सारे मोबाइल ऐप, टिकटॉक जैसे ऐप, ऐसे कितने सारे ऐप, चीनी ऐप थे जिनको प्रतिबंध लगा दिया। तो सेक्शन पूछ, पूछा जा सकता है 69 ए, जिस जो भारत में साइबर, जहां पे लगता है कि साइबर क्राइम, क्राइम की आशंका बढ़ सकती है, ऐसे ऐप पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। ठीक है, एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, ये आती है सेवेंटी बी से, सत्तर बी से, इसी कानून के। और ये भारत की सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे महत्वपूर्ण संस्था है साइबर क्राइम को रोकने के लिए, साइबर अपराधों को। इसको सर्ट इन कहा जाता है, दिल्ली में ही है सर्ट इन। इसका नाम फुल फॉर्म ही पूछ लेते हैं, कब बनाई गई, 2004 में बनी है। देखो ये इसका नाम ही है, यहां से शुरू होता है, कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पांस टीम। कहीं कहीं पर इंडिया पहले लगा देते हैं, कहीं बाद में लगा देते हैं, तो इसलिए C E R T CERT हो गया, और इन मतलब इंडिया, या इन शर्ट भी लिख सकते हैं, ठीक है, जैसे भी लिखना हो। कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पांस टीम 2004 में, बहुत इंपॉर्टेंट है, दिल्ली में ये सेक्शन सत्तर बी से बनाई गई धारा IT Act की, और इसका काम है भारत को साइबर अपराधों से बचाना।
साइबर अपराधों के बारे में जागरूकता फैलाना, अगर अपराध हुआ है तो जल्दी से जल्दी चीज़ों को रिस्टोर करना, कम से कम डैमेज हो, नुकसान हो, तो इन सब पर नज़र रखने के लिए सर्ट इन संस्था है जो IT Act से ही बनाई गई, सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 की ही धारा 70 बी से बनाई गई। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट संस्था है ये। तब भी तो बहुत बड़े बड़े अटैक होते हैं भारत में, इतनी बड़ी न्यूज आ जाती है। एसबीआई, अभी कुछ साल पहले एसबीआई के बहुत सारे अकाउंट लीक हो गए थे। भारत में आधार के तो बोलते हैं 80 से इक्यासी करोड़, मतलब करोड़ों में जो आधार नंबर है, अकाउंट है, वो लीक हो गए। और जैसे सब लोग सुनते हैं ना, जैसे ब्लैक मार्केटिंग होती है, ब्लैक मार्केटिंग सबने सुना होगा, काला बाजारी, ऐसे कंप्यूटर पे भी, मतलब ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे भी डेटा इधर से उधर भेजा जाता है, डार्क वेब बोलते हैं, जहां पर उल्टे सीधे अपराध वाले काम किए जाते हैं। ठीक है, डार्क वेब पे तो कहते हैं कि आधार पे के 80 से इक्यासी करोड़ से ज्यादा भारत के आधार, लोगों के आधार के नंबर डार्क वेब, वेब पे बेचे गए इधर से उधर। ठीक है, तो ये अपराध होते रहते हैं, साइबर अटैक होते रहते हैं। तो इन अपराधों से बचने के लिए भारत को के पास एक अधिनियम कानून होना चाहिए, इसलिए ये IT Act बनाया। ठीक है, तो IT Act की यही बस कुछ काम काम की धाराएं थी जो हम लोगों ने पढ़ी। आ, इसको छोड़कर बाकी जो कानून है हम पढ़ ही रहे हैं मूल विधि सीरीज में। ठीक है, और ये छोटा सा टॉपिक था, ये हमने आज कवर किया अपनी सीरीज में। आ, आप विमर्श के यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.